पीसीएस करंट न्यूज़ में अभी की खबर है, नासा ने ग्रह रक्षा मिशन को किया बंद। हालिया खबरों के अनुसार नासा ने क्षुद्र ग्रहों पर नजर रखने वाले ग्रह रक्षा मिशन को बंद कर दिया है। बता दें कि इस मिशन का नाम NEOWISE था। चलिए जान लेते हैं NEOWISE के बारे में। इसका पूरा नाम near earth object wide field infrared survey explorer है। इसकी शुरुआत एक अलग मिशन के रूप में हुई थी जिसे वाइस कहा जाता था। इसको नासा द्वारा 2009 में लॉन्च किया गया था। बता दें कि इसने अपना प्राथमिक मिशन फरवरी 2011 में पूरा कर लिया था। यह मूल रूप से अवरक्त प्रकाश में आकाश का सर्वेक्षण करने, क्षुद्र ग्रहों, तारों और अंतरिक्ष में कुछ धुंधली आकाशगंगाओं का पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया था। इसने अभी तक 3000 से ज्यादा near-Earth ऑब्जेक्ट का पता लगाया है। इसके डेटा से हमारे सौर मंडल में क्षुद्र ग्रहों की संख्या, कक्षाओं, आकारों एवं संभावित संरचनाओं को निर्धारित करने के लिए किया गया है। चलिए अब बात कर लेते हैं नासा के बारे में। यह संयुक्त राज्य अमेरिका की संघीय सरकार की एक स्वतंत्र एजेंसी है। इसका गठन राष्ट्रीय वैमानिकी एवं अंतरिक्ष अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत किया गया था। यह एजेंसी नागरिक अंतरिक्ष कार्यक्रम के साथ-साथ वैमानिकी और अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भी उत्तरदायी है। इसका मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में है। नासा के उद्देश्य कुछ इस प्रकार हैं। अंतरिक्ष के बारे में मानवीय ज्ञान को बढ़ाना, अंतरिक्ष संबंधी प्रौद्योगिकी के नवप्रवर्तन में विश्व का नेतृत्व करना, ऐसे वाहनों का विकास करना जो अंतरिक्ष में उपकरणों और सजीव जीवों दोनों को ले जा सके, और अधिकतम संभव वैज्ञानिक उन्नति की प्राप्ति के लिए अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसियों से समन्वय करना। आइए अब नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। NEOWISE के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसका पूरा नाम near earth object wide field infrared survey explorer है। दूसरा, यह मूल रूप से अवरक्त प्रकाश में आकाश का सर्वेक्षण करने, क्षुद्र ग्रहों, तारों और अंतरिक्ष में कुछ धुंधली आकाशगंगाओं का पता लगाने के लिए डिजाइन किया गया था। उपयुक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या ना तो एक और ना ही दो। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।